हेलो फ्रेंट्स हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है ये है हमारा हीरो पैसन एक्स प्रो 110 सिसी वाला मॉडल और आज हम इसकी चैन को एड़ेस्ट क्लेन और लुब्रिकेट करेंगे तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों चैन को एड़ेस्ट करने के लिए और क्लीन और लुब्रिकेट करने के लिए सबसे पहले हमें यह उपन करना होगा 10 mm का बोल्ड है एक और दूसरा यहां पर आता है यह दोनों उपन करने होगे उपर वाला चैन का और नहीं खोलेंगे तबी तो भी चल जाएगा रे इतना ज्यादा भी प्ले अच्छा नहीं है वो तो हमारा लग है कि आज तक कोई प्रॉब्लेम नहीं हुआ यह गाड़ी चलाते वक्त लेकिन इतना प्ले सही नहीं है इसको हमें एड़ेस्ट करना होगा चैन को एड़ेस्ट करने के लिए किसी भी बाइक में सेम ही मेथड ह होती है सबसे पहले हमें ये वाला नट डिला करना होगा उसके बाद ये गाड़ी पुरानी टेकनोलोजी वाली है तो इसमें हाफ एक्सेल वाला सिस्टम है उसके बाद ये वाले नट को ढिला करेंगे उसके बाद चेन एडजेस्टर स्क्रू ये है और दूसरा वो है दोनों को दीरे दीरे टाइट करेंगे और इससे चेन हमारी टाइट हो जाए और जितने भी बड़े बाइक्स होता है डेड़ सो सी सी से उपर की कैटेगरी वाले जिसमें ये वाला सिस्टम नहीं होता हाफ एक्सेल नहीं होता है फाइनली हमने एक्सेल नट को और ये हाफ एक्सेल वाले नट को धिला कर दिया है अब हम ये जो 12 mm वाला नट है यहां से खीजेंगे इसको टाइट करेंगे तो ये चेन दीरे-दीरे टाइट होगी फाइनली हमारी चेन एड़ेस्ट हो गई है और मैंने इतना फ्री प्ले रखा है वैसे ये भी थोड़ा सा ज्यादा है अभी हम इसको क्लीन करेंगे और क्लीन करने के लिए ये कपड़ा है इसमें है डीजल पूरी चेन को डीजल वाला करेंगे और कपड़े से हाथ से क्लीन करेंगे चेन को हमने डीजल से क्लीन कर दिया है और अभी मैं मेरा ट्राइड और टेस्टेड फॉर्मिला यूज करूंगा इस पे लगाऊंगा ग्रीस यह सिंपल वाली चेन है और इंग चेन नहीं है जितने भी ऐसे कवर वाले चेन कवर वाले बाइक होते हैं उसमें ऐसी चे और इंग चेन होती है और इंग चेन में ग्रीस नहीं लगा सकते लेकिन इसमें ग्रीस सबसे ज्यादा अच्छा रहता है ज्यादा लोग ऑईल लगाते हैं लेकिन ऑईल में दिक्कत क्या होती है कि ऑईल से कच्रा भी बहुत ज्यादा लग जाता है चेन पे प्लस जब भी पूल स्पीड पे चलती है तब इतना ज़्यदा सेंट्रिफ्यूगल फोर्स पैदा होता है चेन के उपर तो ओइल सारा एक्स्ट्रेक्ट होके बहार आ जाता है और कवर सिर्फ चेन का कवर गंदा होता है चेन को लुब्रिकेट नहीं हो पाता इसे अच्छा ग्रीस है कम से कम एक साल तक चलता है मेरे पास पहले पलसर 180 UG3 मोडल था रेड कलर वाला जिसमें ऐसी चेन आती थी उसमें मैं ग्रीस लगाता था और एक साल तक आराम से चल जाता था अब हम पूरी चेन को ग्रीसिंग करेंगे और ग्रीसिंग करने के बाद फाइनली फिर से एड़ेस्ट कर लेंगे चेन को फाइनली हमारी चेन बहुत अच्छे से ग्रीसिंग हो गई है और स्मूदली चल भी रही है इसको हम फिर से थोड़ा सा एड़जस्ट कर लेंगे और उसके बाद चेन कवर को लगा देंगे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे जैन कर दो कर दो कर दोड़ा है